हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपके ही अपने channel magnet brains Hindi medium में, जहां पर मिलता है आपको complete school education free of cost. तो आज हम इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने इसी वर्ष क्लास 10th पास किया है और class 11th में सब्जेक्ट सेलेक्ट करनी है। मतलब अब बारी है भाई कि class 11th में कौन सा सब्जेक्ट लें, कौन से सब्जेक्ट को लेने से हमें ज्यादा बेनिफिट होने वाला है, इसी चीज का डिस्कशन करने वाले हैं हम इस सेशन में। तो देखिए भाई, हर फील्ड, हर सेगमेंट अपने अपने बराबर लेवल पर ही अवेलेबल है। ऐसा कुछ भी नहीं होता कि आप ऐसा कहेंगे कि भैया पीसीएम वाले ज्यादा ऊपर हैं, बायो वाले और ऊपर हो गए, Commerce वाले नीचे हो गए, Arts वाले नीचे हो गए, ऐसा कुछ भी नहीं है। सभी सब्जेक्ट्स की अपनी अहमियत है, सभी सब्जेक्ट्स को बराबर से पढ़ना पड़ता है। बस मैं तो यह कहता हूं कि आप जिस भी स्ट्रीम में जाएंगे उस स्ट्रीम के पीक पे जाना होगा। मतलब हर स्ट्रीम का अपना एक शिखर है और उस शिखर पे जाने वाले की ही वैल्यू है, बीच में रह जाने वाले की, बॉटम में रह जाने वाले की तो कोई वैल्यू है ही नहीं। तो कहते हैं कि भैया हर फील्ड का शिखर जो है वो समान है, आप किसी भी स्ट्रीम को चुनिए, आप उस शिखर तक पहुंचिए, उस शिखर पर पहुंचने के बाद ही आपकी वैल्यू होने वाली है। तो जरा समझ लेते हैं कि हम सब्जेक्ट सेलेक्ट कैसे करें। जब सबकी वैल्यूज बराबर होगी तो सेलेक्ट कैसे करें। तो सिलेक्शन के लिए आपको अपने आप से कुछ सवाल पूछने हैं और उन सवालों के आंसर आप बखूबी जानते हैं। उन सवालों के आधार पे आप यहां पर सब्जेक्ट डिसाइड कर सकते हैं। हां, इसमें एक सबसे कॉमन सी बात कि जनरली इसमें इन्फ्लुएंस पेरेंट्स का, कोई बड़े भैया दीदी जो पढ़ाई कर रहे हैं उनका, पड़ोस वाले भैया का, हाल ही में उन्होंने है ना बायोलॉजी लिया था और वो डॉक्टर बन गए, उन भैया का, ऐसे रिश्तेदारों के, नातेदारों का बड़ा ही इंपैक्ट होता है हमारे करियर पे। हालांकि क्योंकि पेरेंट्स अल्टीमेटली ये समझते हैं कि ठीक है भैया ये हुआ ना, इसी जैसा चाहिए। अरे भाई हमें किसी के जैसा बनना ही क्यों है, हम स्वयं ही हैं, हमारी अपनी आइडेंटिफिकेशन है, हम अलग हैं, तो हमें उसी किसी और के जैसे बनने की कोई आवश्यकता नहीं है। सबसे बेहतर मैं कहता हूं कि जो आप हो वही बनो, कोई और बनने के चक्कर में ना तो वो बन पाओगे ना जो आप थे वो रह पाओगे। तो सबसे बेहतर है कि जो आप हो वही बनो। तो इसके लिए करना क्या है? तो पहली बात तो यह है कि पहले आप सेटिस्फाइड हो जाओ, आप अपनी पूरी फील्डिंग जमा लो, तब पेरेंट्स से बात करना ताकि उनका इन्फ्लुएंस आप खत्म कर सके। अदरवाइज उनकी चीजें आपके इन सभी जगहों पर आकर के इंपैक्ट करेगी। और मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कहना चाह रहा हूं कि वो गलत डिसीजन या गलत समझाइश देंगे पेरेंट्स, बिल्कुल सही समझाइश देते हैं क्योंकि वो आपसे बेहतर आपके बारे में जानते हैं, सोचते हैं। बट इस एज में आने के बाद बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिसके बारे में आपको स्वयं को नहीं पता होती है, तो वहां पर जाकर के कॉन्ट्राडिक्शन हो जाता है। इसलिए आप पहले सेल्फ रिसर्च कीजिए बेहतरीन तरीके से, तब आप पेरेंट्स के साथ में डिस्कस करेंगे तो पेरेंट्स के हर सवाल का आप आंसर कर पाएंगे। और जब पेरेंट्स आप पर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं तो आपको इन सभी चीजों में कहीं तकलीफ आती ही नहीं है।
अब होता क्या है ना, जनरली हमारे स्कूल्स में तो एक परसेंटेज लेवल डिसाइड कर दिया जाता है कि इतने परसेंटेज लाने वाले मैथ्स में जाएंगे, इतने परसेंटेज वाले Arts में जाएंगे, इतने वाले Commerce में जाएंगे। तो भैया ये सब पहले परसेप्शंस थी, अभी आपको जो बेहतर लगता है वो करना है इस बेसिस पर कि स्कूल ने ऐसा डिसाइड किया इसलिए मुझे यही करना है, ये बहुत गड़बड़ बात है। जो एनईपी है उसके अकॉर्डिंगली बहुत सारे कॉम्बिनेशंस अवेलेबल हैं, सिर्फ और सिर्फ वही घिसा पिटा PCM, PCB, Commerce, Arts, humanities, यही इतना नहीं बचा है, आप उसके साथ में बहुत सारे सब्जेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। उस चीज को अच्छे से ढूंढिए, उस चीज के बारे में अच्छे से एक बार डिटेलिंग कीजिए, इसके बाद आप किसी निष्कर्ष पे आइए। और अगर आपका स्कूल ये फ्लेक्सिबिलिटी नहीं देता है तो आप आराम से स्कूल चेंज कीजिए, क्योंकि करियर बदलने से, अपना ही दिशा बदलने से तो बेहतर है कि स्कूल बदल लिया जाए, क्योंकि स्कूल तो भैया साल दो साल के लिए और बचा है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ, जीवन तो आपका पूरे समय के लिए आपके पास है। तो भैया जीवन सही डायरेक्शन में हो, इसके लिए स्कूल बदलने में बिल्कुल हिचकिचाहट नहीं बदले, आराम से स्कूल बदलिए। आपको जो सब्जेक्ट चाहिए वो अगर मिल रहा है तो आप उसके साथ में जाइए। अब इसको डिसाइड कैसे करना है, चलिए अब उसकी बात करते हैं। तो सबसे पहला सवाल ये कि अगर आपका विजन क्लियर है, आपको पता है कि आपको क्या बनना है, तो आपकी सारी मुसीबतें हल हो गई। आपको पहले से पता है कि भाई मुझे इंजीनियरिंग फील्ड में जानी है, मुझे टेक्निकल फील्ड में जानी है, तो मैं मैथ्स के साथ जाऊंगा, मैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स के साथ जाऊंगा, मैं पीसीएम लेने वाला हूं। मुझे पहले से क्लियर है कि नहीं भाई मुझे है ना डॉक्टर बनना है, मुझे मेडिकल्स में जाना है, मुझे फार्मा इंडस्ट्रीज में जाना है, तो मैं पीसीबी सेलेक्ट करूंगा, बायोलॉजी लेकर के आऊंगा मैं। इसके साथ साथ मुझे पहले से पता है कि मुझे सिविल सर्विसेज में जानी है, तो वहां के लिए भाई मैं पहले से ही पता है कि मुझे जब इन्हीं फील्ड में जाना है तो मैं ह्यूमैनिटीज सब्जेक्ट के साथ में जा सकता हूं। अगर मुझे पहले से ही पता है कि नहीं मुझे बैंकिंग, अकाउंटिंग सेक्शंस में जाना है तो मैं Commerce के साथ में आगे परस्यू कर सकता हूं। ये तो मोटे-मोटे तौर पे बातें हो गई, बट यहीं पर पूरी कहानी खत्म नहीं होती। जरूरी नहीं कि आप इतने ही सेगमेंट में जाइए। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनको भैया म्यूजिक में इंटरेस्ट है, सिंगिंग में इंटरेस्ट है, किसी को कुछ बैंड्स प्ले करने में इंटरेस्ट है, किसी को गेम में इंटरेस्ट है, किसी को पेंटिंग में इंटरेस्ट है। बहुत सारे बहुत सारे यहां पर स्ट्रीम्स अवेलेबल हैं। आप दोनों चीजें ध्यान में रखिए। मैं बिल्कुल ऐसा समझाइश नहीं दूंगा कि सिर्फ और सिर्फ अपने पैशन को फॉलो कीजिए, क्योंकि सिर्फ पैशन फॉलो करने में कई बार नादानियां हो जाती हैं और वो गलतियां बाद में बहुत भारी पड़ती हैं। तो आप अपने पैशन को प्रोफेशन के तौर पे आगे चल करके अगर देख रहे हैं तो उसके लिए बहुत ज्यादा डेडिकेटेड होना पड़ेगा। तो इसलिए मैं तो कहता हूं कि बहुत आराम से देखिए कि वो जो पैशन है क्या आगे चल के आप उसको एज अ प्रोफेशन चेंज कर सकते हैं, उसकी पॉसिबिलिटीज कितनी है। अगर उसकी पॉसिबिलिटी है आप उस पैशन को एज अ प्रोफेशन ले सकते हैं। जैसे आपको क्रिकेट खेलने में इंटरेस्ट आता है, आपने कहा भैया पढ़ाई छोड़ के सिर्फ क्रिकेट खेलूंगा, तो आप एक बार भीड़ देखिए ना, टॉप 11 प्लेयर्स ही इन होते हैं हमारे इंटरनेशनल्स के लिए। तो कुल मिलाकर के मेरी अप्रोच तो वही है, क्योंकि मैं तो पीक पे जाना चाहता हूं, मैं तो टॉप पे जाना चाहता हूं ना। तो इस देश भर में टॉप 11 में आने की क्षमता मैं रखता हूं क्या? मैं क्या उतना डेडिकेटेड हूं क्या? तो मैं जाऊं ना भैया गेम्स में। अदरवाइज सिर्फ मुझे अच्छा लगता है खेलते हुए, इस नाम पे मैं सिर्फ गेम्स में जाता हूं, तो भैया कहीं ना कहीं गड़बड़ डिसीजन हो जाता है। तो बहुत कम ही लोग, बिल्कुल ट्रुथ है, बहुत कम ही लोग अपने पैशन को आगे चल के प्रोफेशन में चेंज कर पाते हैं। अदरवाइज प्रोफेशन के साथ में अपना पैशन परस्यू करना पड़ता है। इसका मतलब क्या? तो भाई इसका मतलब है कि मुझे क्रिकेट खेलना अच्छा लगता है, ठीक है, बट मुझे पता है कि मुझे किसी एक पर्टिकुलर टेक्निकल फील्ड में जाना है, तो मैंने पीसीएम रखा हुआ है अपने लिए, बट उसके साथ में मैं क्रिकेट को फॉलो कर रहा हूं। मुझे म्यूजिक अच्छा लगता है तो मैं कोर सब्जेक्ट्स के साथ में म्यूजिक एडिशनल में रखा है मेरा। तो ऐसा करके भी अपने कॉम्बिनेशंस आप बना सकते हैं। तो पहली बात जो आपको समझ में आई कि अगर आपका गोल क्लियर है तो आपके लिए सब्जेक्ट सिलेक्शंस तो आसान है, बिल्कुल क्लियर कट है, क्रिस्टल क्लियर है आपके सब्जेक्ट डिसीजंस। दूसरी पैरामीटर में यह आती है कि भैया हम क्लियर नहीं है कि हमें क्या करना है। तो पहली बात यह कि अगर जब तक आप क्लियर नहीं होंगे तब तक आपके लिए है ना बड़ा मुश्किल होने वाला है ये सब कुछ। तो जब तक आप क्लियर नहीं है तब तक के लिए आप एक सिंपल सा काम कर सकते हैं। आप टेंथ क्लास तक में जो पढ़ाई करके आए हैं उनको एक बार है ना आप आराम से शांत चित्त मन से होकर के सोचिए कि उनमें से कौन सा सब्जेक्ट था जिसको पढ़ते समय आपको अच्छा लग रहा था, या यूं कहूं कि उस सब्जेक्ट में आपको लग रही थी कि कम मेहनत कर रहे हैं। देखिए किसी भी सब्जेक्ट में मेहनत कम नहीं होता, सभी सब्जेक्ट में बराबर मेहनत करने पड़ते हैं, लेकिन आपको लगता था कि नहीं यार ये तो मेरा इजीली हो जाता था। वो इजीली पता है क्यों होता था? क्योंकि आपका ब्रेन उस तरीके से सोच रहा था तो वो आपको इजीली हो रहा था, उसमें आपको मेहनत कम लग रही थी। हो सकता है किसी के लिए वही टफेस्ट सब्जेक्ट हो, जैसे बहुत सारे लोगों को मैथ्स इजी लगती है और कुछ लोगों के लिए तो टफेस्ट सब्जेक्ट होती है। किसी को हिस्ट्री पढ़ने में मजा आता है, सोशल साइंस के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, है ना, ज्योग्राफी है, सिविक्स है, इकोनॉमिक्स है, इन सभी चीजों को पढ़ने में मजा आता है, तो भैया वो क्लियर है ना पहले से, और किसी को बोरिंग लगता है। तो अगर आपके गोल डिसाइडेड नहीं है तो आप इस पे आइए कि आप किन सब्जेक्ट्स में कंफर्टेबल महसूस कर रहे थे खुद को, उसका कॉम्बिनेशन बनाइए, उसके साथ में आप अपने इलेवेंथ क्लास के सब्जेक्ट्स को डिसाइड कीजिए। ये एक बेहतर तरीका और है। अब अगर इन सभी सवालों के आंसर आपको मिल गए कि आपको फ्यूचर में क्या बनना है, अभी आपको अच्छा क्या लग रहा है, अब इसके बाद आराम से बैठ करके पेरेंट्स के साथ में डिस्कस कीजिए, अपने टीचर्स के साथ में डिस्कस कीजिए, हमसे भी डिस्कस कीजिए, एंड अगर कहीं पर भी दिक्कत आती है तो ये आपको प्रोसेस करनी है, अदरवाइज आप अपने स्ट्रीम को परस्यू कर सकते हैं, उस स्ट्रीम के साथ में आप जा सकते हैं और बहुत ही बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं। क्योंकि एट द फाइनल एंड मैं अगेन बोलूंगा कि जो पीक पे होता है, जो शिखर पे होता है, गिनती सिर्फ उसी की होती है, अदरवाइज कोई वैल्यूज नहीं आती। क्योंकि एक सिंपली समझिए, अगर मैं कहता हूं कि भाई मैंने पीसीएम लिया और किसी एग्जामिनेशन का कट ऑफ 120 मार्क्स का था, तो 118, 118 नंबर आना भी उस एग्जाम के लिए, उस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कहता हूं कि नॉलेज नहीं है, लेकिन उस एग्जाम के लिए तो मेरे शून्य आने के बराबर ही है ना, क्योंकि उस एग्जाम में सेलेक्ट जीरो वाला भी नहीं होगा और मैं 118 लाके भी नहीं होऊंगा। तो अगर मुझे जाना है तो 120 के पार ही जाना है, नीचे तो रहना ही नहीं। तो पॉइंट ये है कि सिर्फ कट ऑफ के लिए अब तैयारी नहीं हो रही है, तैयारी टॉपर बनने के लिए हो रही है, तैयारी सबसे पीक पे जाने के लिए हो रही है, क्योंकि ये तो एक डिफेंसिव अप्रोच हो गई। इस अप्रोच में कभी भी हम सक्सेस नहीं पा सकते। हमें सक्सेसफुल होना है तो हमें है ना डिफेंसिव अप्रोच नहीं चाहिए, हमें चाहिए एग्रेसिव अप्रोच, बिल्कुल चाहिए एग्रेसिव अप्रोच, क्योंकि यहां पे हमारे पास में बहुत सारी एनर्जी अवेलेबल है। क्लास 10 से 11 मूविंग स्टूडेंट्स के पास में भयंकर एनर्जी अवेलेबल है, जो चाहो वो कर सकते हो, जो चाहो जो सोच लो वो पॉसिबल है। तो इन सभी चीजों को आराम से आप सोचिए, विचारिए और इसके बारे में आराम से प्लान कीजिए, बहुत हेक्टिक लेकर के नहीं करना है। क्योंकि मैं आपको एक और मजेदार बात बताऊं, कहते जरूर हैं कि 10th क्लास तक जो आपने किया उसके बेसिस पे आगे होने वाला है, लेकिन जैसे ही 11th क्लास की चीजें स्टार्ट होती है तो आपको पता लगता है कि 10th क्लास तक की बहुत हद तक लेना देना नहीं है, यहां तो बहुत सारा चेंज आ गया, अचानक से सब कुछ बदल जाता है। इतनी पतली पतली दिखने वाली किताबें खाते पीते घर की ऐसी मोटी मोटी किताबों में तब्दील हो जाती है। जो चैप्टर 3 से 4-5 पेजेस में खत्म होते थे अब वो 15 से 20 पेजेस में खत्म होने लगते हैं। तो अचानक से बहुत कुछ बदल जाता है। तो मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि जो पीछे किया उसी के आधार पर आगे करना है। तो जब मुझे पता ही है कि मुझे एक नई चीज की शुरुआत करते हैं, एक नई चीज की शुरुआत करनी है बेसिकली, तो उस नई चीज की शुरुआत करने के लिए आपको उसमें मेहनत करनी पड़ेगी और अलग से मेहनत करनी पड़ेगी। तो आपको आराम से इसके लिए प्लान करना है, आराम से इसके लिए चीजें बनानी है, फिर उसके साथ में अपने सब्जेक्ट को आपको सेलेक्ट। तो इसीलिए मैं कहता हूं भाई कि चले जिंदगी एक नई शुरुआत करते हैं, जो उम्मीदें दूसरों ने की थी वो अब खुद से करते हैं। इसी के साथ में अब आपको मैं ऐसे कह सकता हूं कि बहुत सारी मदद मिल चुकी होगी कि सब्जेक्ट को कैसे सेलेक्ट करने हैं, कौन से सब्जेक्ट्स लेने हैं, कौन से स्ट्रीम को परस्यू करने हैं। और अभी भी कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट हो तो सिंपली नीचे कमेंट सेक्शन में आप हमें टेक्स्ट कर सकते हैं एंड हम कंफर्टेबली डिस्कस कर सकते हैं एंड आपके लिए सभी प्रकार से मदद करने को तैयार हैं। एंड अगेन आप जो कोई सा भी कोर्स सेलेक्ट करेंगे, magnet brains अवेलेबल है आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन देने के लिए। तो all the best for your subject and मिलेंगे हम अपने लेक्चर्स के माध्यम से आपके चुने हुए सब्जेक्ट्स में। Thanks for watching.